एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं रोयल इंफिंट फूल बुलड पेंट जो कि 15 साल पुराना है जो कि आप पहले की कंडिशन देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हैं इसका कलर भी रिमू हो रहा है और उसके बाद कुछ पर थैख सकते हैं क्या हैं पपड़ी जैसा छोड़ रहा था तो इस वीडियो में फूल ब्लियों बलक कलर में करने वाले हैं जो कि आजकल का बहुत ही फैसन माडर चल ला है और इसके नीचे एंजन के नीचे देख सकते हैं बहुत सारे डास्टर गेरा पड़े हुए हैं और इसके पीछे मैं दिखा देता हूं ये बहुत बहुत सड़ गया है लग रहा है इसमें बहुत बुरी तरीके से पेंट ज़की समय कर दिए हैं और उसके बाद जरूरत के हिसाब से आप सकते हैं बादीविलर अप्लाई हो चुका है जो यसरी सभी उसमें आपलाई होने के बाद उससे sending करते हैं पानी से जो कि देर सो नमबर पेपर होता है लास्ट वीडियो में जानेंगे कि फूल बाई की कोस्ट कितनी आई और कौन कौन से पार्ट इसमें बदले गए हैं पेंटिंग से रिलेटिड बहुत सारी जानकारिया इस वीडियो में मिले वाली है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा पूरे पार्ट सेंडिंग होने के बाद इसमें अस्तर रेपलाई का प्रोसेस होता है और ये पहला कोड चला है अस्तर रेपलाई का दूसरा कोड ब्लैक कलर अस्तर रेपलाई होने का प्रोसेस होता है जो की चलिए देखते हैं सो आप देख सकते हैं ब्लेक कलर अस्तर एपलाई होता है ब्लेक कलर इसलिए अस्तर एपलाई किया रहता है ताकि प्यू का जो पेंट होता है वो बहुत ही पतला आता है हमारे गुरुजी बताते हैं और पतला आता इसलिए उस पर अच्छे से नहीं चड़ता है आस्तर एपलाई होने और सेंडिंग होने के बाद चरिए ब्लेक पेंट की प्रोसेस देखते हैं आस्तर एपलाई होने के बाद इसमें लेकर मानने के कोई जरूराद नहीं होती है मैंने गुरू इससे पूछा तो बताएं कि इसमें प्यू के पेंट में पहले से लेकर मिला रहता है ब्लेक पेंट अपलाई हो जाने के बाद उसे एक दिन के लिए छोड़ देते हैं सुखने के लिए और सुखने के बाद चलिए लाश्ट सौट देखते हैं कि आख तो कि आख तो कि आख फूल पेंटिंग के प्रोसेस ती छे से साथ दिन में कंप्लीट हुई है फूल भाई की कोस्ट आई है तीन से चार जार रुपए और इसमें एलाइबिल कस्टमर का कहना था भाई इलाइबल पर पेंट एपलाई मत करना है मैं एलाइबिल नया लगवाने वाला हूं तो लास्ट टक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मेरे मेहनत के लिए एक लाइक जरूर करिएगा और चैनल पर नए है तो संस्क्राइब कर लेजिए इसी से रिलेटिट वीडियो पाने के लिए धन्यवाद